Hello everyone, welcome back to our YouTube channel let's learn from home. My name is TANU RAI और हम हमारा चैप्टर 2 Democracy को आज कंटिन्यू करेंगे। और हम पहले थोड़ा सा ब्रीफ जान लेते हैं। पीछे वीडियो हमने जो पढ़ा था, हमने पीछे वीडियो में ये पढ़ा था कि ब्रिटेन ने 1948 में और फ्रांस ने 1946 में अपने देश में महिलाओं को वोटिंग राइट्स दिए थे। और हमने ये भी जाना था कि अगर हम इसकी तुलना भारत से करें तो भारत ने 1947 में इंडिपेंडेंट पाते के साथ ही अपने यहाँ वुमेंस को वोटिंग राइट्स दिए। तो यहाँ पे दिखाया गया कि लोकतंत्र का जो भाव है, लोकतंत्र यानी लोगों का शासन, यहाँ पे लोगों को सिर्फ मेन या फिर अमीर लोगों के लिए ही माना जाता था और महिलाओं को अपना अधिकार पाने में, वो भी अपना बेसिक अधिकार, अपना वोट का अधिकार पाने में करीब 200-200 सालों का संघर्ष, वो अमेरिका हो, ब्रिटेन हो या फ्रांस हो, यहाँ पे इनको लग गया। और यही अक्सर ये तीनों देश ही अपने आप को किसी न किसी रूप में आगे, जैसे कि पहले लोकतंत्र की बात करें तो हम ब्रिटेन की बात कर सकते हैं, और अगर हम सबसे बड़े लोकतंत्र की बात करें, मतलब पहले लोकतंत्र में अमेरिका भी होता है, लेकिन जैसे हमने पीछे पढ़ा कि लोकतंत्र के जो भाव हैं या जो उसके हम बोल सकते हैं अंश हैं, वो ब्रिटेन से ही नज़र आते हैं, औद्योगिक क्रांति से ही, तो वो सब हमें ब्रिटेन से नज़र आता है। वैसे ही अमेरिका है, वो पहले अपने आप को सबसे पुराना लोकतंत्र के रूप में बताता है, तो वो, वो भी अपने वहाँ पे भी महिलाओं को करीब 200 सालों का संघर्ष करना पड़ा अपने वोटिंग राइट्स के लिए। फ्रांस जो कहता है कि हमने पूरी दुनिया को मानवता की देन दी, मानवता की बारे में पढ़ाया है, बताया है, वहाँ पे भी महिलाओं को करीब 200 साल का संघर्ष करना पड़ा। तो हम यहाँ पे अब जानेंगे अमेरिका के बारे में, थोड़ा सा और अच्छे से पढ़ेंगे। देखिए शुरुआत होती है, संयुक्त राज्य अमेरिका में भी गृह युद्ध पश्चात ताज़ा हालातों में लोकतंत्र की प्रगति श्वेत पुरुषों तक ही सीमित थी, श्वेत यानी वाइट पीपल की तक, और महिलाएं, देशज और अश्वेत लोगों को मताधिकार दान 20वीं सदी तक भी नहीं मिल पाया था, जिस पर भी डिक्लेरेशन ऑफ इंडिपेंडेंस 1776 ही वह दस्तावेज था जिसने एक ही समय पर संयुक्त राज्य अमेरिका के विधिक निर्माण को संपन्न कर उस देश में लोकतंत्र को स्थापित किया। यहाँ पे बताया गया है कि डिक्लेरेशन ऑफ इंडिपेंडेंस 1776 एक डॉक्यूमेंट था जिस, जिसके, जिसको संविधान के रूप में भी जाना जाता है अमेरिका में। वहाँ पर ये बात डिस्कस की गई वहाँ, और उन्होंने उस टाइम पर भी तीन लोगों को अलग रखा गया, तीन तरह के लोगों को, वुमेन्स और जो वहाँ पे जो देशज लोग थे वहीं के जो पहले जो नेटिव अमेरिकन्स थे जो पहले से वहाँ रहते थे, ठीक है, जो अभी हम अमेरिका देखते हैं जब वो इंडिपेंडेंट हुआ था उस टाइम के अमेरिकन से अलग थे वो लोग, और ब्लैक पीपल, तो इनको बहुत टाइम तक वोटिंग राइट्स नहीं मिले थे। और प्लस अगर आपको चीज़ समझनी हो कि वहाँ पर कैसा संघर्ष रहता है इन चीज़ों का, तो आपने अभी जॉर्ज फ्लॉयड की हत्या के बाद का जो अमेरिका में पूरा एक आंदोलन वगैरह देखा ब्लैक लोगों का या फिर वाइट लोगों का भी, तो वो चीज़ दिखाता है कि इनके यहाँ संघर्ष कितना ज़्यादा रहा है। इन्होंने ब्लैक लोगों के प्रति उनके मन में किस तरह के विचार रहते हैं। तो इससे हमें पता लगता है कि ये जितने भी देश हैं अपने आप को कितना भी महान साबित कर दें, चाहे वो पूर्वी दुनिया के प्रति हो या फिर वो एशियन अफ्रीकन लोगों के लिए प्रति हो या नए लोकतांत्रिक देशों के लिए, लेकिन जो इनका मूल है वो अभी भी वैसा ही है कि ये वुमेंस को उतनी ज़्यादा एक तरीके की प्रायोरिटी नहीं देना चाहते हैं, उनको कुछ तरीके के राइट्स नहीं देना चाहते थे, जो कि करीब महिलाओं को ऐसा करने में 200 सालों का संघर्ष, आप समझ सकते हैं 200 साल कितने ज़्यादा, कितने कितने ही ज़्यादा होते हैं। तो ये संघर्ष देखने से मिलता है कि सारे जितने भी ये देश हैं ये लोकतंत्र को अपनाते हैं, लोकतंत्र को फैलाने की बात करते हैं, लेकिन जो लोकतंत्र की मूल आत्मा है जिसमें वो सभी लोगों को समान मानता है उसको ये नहीं मानते थे। और हम आगे देखेंगे, यद्यपि दास प्रथा उन्नीसवीं सदी मध्य तक अपनाई जाती रही, अमेरिकी क्रांति ने ही आधुनिक विश्व को उसकी प्रथम लोकतांत्रिक सरकार और समाज प्रदान किए। वंशानुक्रमित सत्ता एक तंत्र और अभिजात तंत्र सदृश को नष्ट भ्रष्ट कर दिया गया, क्योंकि एक गणतंत्रीय सरकार जिसमें सभी नागरिक कम से कम सिद्धांत समान थे, इसके स्थान पर लाई गई। यहाँ पे बताया गया है कि 19वीं सदी तक इन्होंने दास प्रथा को तो ख़त्म कर दी, मतलब मतलब मध्य तक तो दास प्रथा रहती थी, लेकिन क्या था कि धीरे धीरे उन्होंने दास प्रथा को ख़त्म कर दिया और उस और उन्होंने पूरी दुनिया को बताया कि एक लोकतांत्रिक देश कैसा होता है, उसका समाज कैसा होता है, उसकी प्रथाएं क्या होती है, क्योंकि इन्होंने ही सबसे पहले पावर डिवीज़न की थ्योरी दी थी, हमारे एग्जीक्यूटिव हो या फिर जुडिशरी हो, इन सब के बीच में। तो ये पूरी दुनिया को बता रहे हैं कि सारी एक लोकतंत्र लोकतंत्र कैसा होता है, उसकी चीज़ें कैसी होती है, उसकी शाखाएं क्या क्या होनी चाहिए, उसे कैसे अपनाना चाहिए। लेकिन जो हमने पीछे पढ़ा कि वहाँ पे जो अधिकार हैं वो अभी भी पूरी तरीके से लोगों को नहीं मिल रहे हैं। यहाँ पे देखिए लाइन देखिए, क्योंकि एक गणतंत्रीय सरकार जिसमें सभी नागरिक सब कम से कम सिद्धांततः समान थे उसके स्थान पर लाए गए। यहाँ पे मतलब सिद्धांत के रूप में, जैसे कि प्लेटो के जो सिद्धांत होते हैं, ठीक है, वो विचार के रूप में तो बहुत अच्छे हैं, ऐसे यहाँ पे विचार या सिद्धांत के रूप में यहाँ पे थे कि सब बराबर है, महिलाएं है वो या पुरुष हो, लेकिन जो वास्तविक है, जो प्रैक्टिकल लाइफ में होता है, वो ऐसा नहीं देखने को मिलता है, मिला था उस समय में। और बल्कि आज के समय भी अमेरिकी समाज में चाहे वो कितना भी उन्नत हो, लेकिन वहाँ पे बहुत सारी जगह पे ऐसा देखा जाता है कि ब्लैक पीपल हो या वुमेन्स हो, उनके साथ थोड़ा सा उस तरीके का सम्मान नहीं किया जाता जैसा कि वाइट लोगों के साथ किया जाता है। नेक्स्ट है हमारी सरकार की तीन शाखाएं, कार्यकारिणी, विधायिका और न्यायपालिका के बीच शक्ति विच्छेद यानी कि पावर डिवीजन की एक महत्वपूर्ण संस्थागत क्रियाविधि भी लागू की गई, जिसमें किसी भी शाखा के लिए यथार्थ मतलब कि एक, एक पूरी तरीके से शक्ति इंजॉय करना अथवा अबाधित शक्ति का प्रयोग मुश्किल हो। उन्होंने, जैसे मैंने भी आपको बताया कि इन्होंने पावर डिवीजन की शुरुआत की और इन्होंने इस बात को ध्यान रखा कि कोई भी एक जो विंग है या, या कोई भी एक ब्रांच है वो कभी भी पावर को पूरी तरीके से अपने हाथ में ना ले सके।
पावर को पूरी तरीके से अपने हाथ में ना ले सके और उसका मिसयूज़ ना कर सकें। अब आगे हम देखेंगे Levellers, John Locke and Tom Paine के राजनीतिक विचारों और French Declaration of Rights and Men 1789 व अमेरिकन डिक्लेरेशन ऑफ इंडिपेंडेंस 1776 ने उन महत्वपूर्ण विचारों व सिद्धांतों को अभिव्यक्त किया जिन्होंने आधुनिक विश्व में लोकतंत्र को मजबूत किया। इन लेखों और दस्तावेजों के प्राय उदारवाद के घोषणा पत्रों के रूप में भी देखा जाता है और इस समय उदारवाद वस्तुतः लोकतंत्र की एक प्रयोजनीय दास थी। यहाँ पे बोला गया है कि जो तीनों हमारे राइटर्स या थिंकर्स हैं, जो थ्योरिस्ट हैं, लेवलर्स, जॉन लॉक और टॉम पेन, इन्होंने मतलब इनके विचार आपको फ्रेंच डिक्लेरेशन में मिल सकते हैं, अमेरिकी डिक्लेरेशन में मिल सकते हैं, देखने को मिल सकते हैं, और उन्होंने किस प्रकार से एक आधुनिक विश्व में लोकतंत्र को मजबूत बनाने के लिए बात कही, ये सब चीज़ें हम देखते हैं। लेकिन देखो यहाँ पे ये भी बोला गया है कि उदारवाद को लोकतंत्र के दास के रूप में, मतलब कि जहाँ जहाँ लोकतंत्र होगा वहाँ उदारवाद पहुँचेगा ही पहुँचेगा, उस परी उस तरीके से दिखाया गया। मतलब उदारवाद को अपनी एक इंडिपेंडेंट आइडेंटिटी नहीं मिल रही थी उस समय पर जब अमेरिकन और फ्रेंच डिक्लेरेशन की बात की जाती है। तो अब हम आगे देखेंगे कि सत्रहवीं शताब्दी में लेवलर्स ने जनप्रिय स्वायत्तता एवं नागरिक स्वतंत्रता की एक उग्र अवधारणा को गति प्रदान की। राजनीतिक अधिकारों हेतु आधार सॉरी राजनीतिक अधिकारों हेतु आधार के स्वामित्व पर प्रश्न करते हुए उन्होंने एक सार्वभौमिक पुरुष मताधिकार की बलाकत वकालत की। यद्यपि प्राचीन एथेंस की तर्ज पर नौकरों व अपराधियों, महिलाओं को छोड़कर को वर्जित किया जाना था। देखिए यहाँ पे वो सपोर्ट तो कर रहे हैं लोकतंत्र की, उदारवाद की, लेकिन यहाँ पे इन्होंने कुछ कंडीशंस रखी है कि अगर आप अपनाओगे, उनके विचारों से चीज़ नज़र आती है। वो ये कहते हैं कि एक सार्वभौमिक पुरुष मताधिकार को ये सपोर्ट करते हैं। मतलब कि क्या हुआ कि पुरुष चाहे किसी भी उम्र के हो, चाहे किसी किसी भी उम्र से, एक मिनिमम एज नंबर जो होता है वो वो चाहे वो किसी भी कैटेगरी से हो या फिर वो कितने भी अमीर हो, उनकी संपत्ति हो या ना हो। जैसे फ्रांस में शुरू में वोट देने का अधिकार उनको ही था जिनके पास संपत्ति होती थी। तो यहाँ पे उन्होंने यही बात बोली कि हम सार्वभौमिक पुरुष अधिकार को तो सपोर्ट करेंगे, लेकिन फिर बाद में ये भी कहते हैं कि जो एथेंस में लोकतंत्र को अपनाया गया था जिस तरीके से, वही लोकतंत्र अपनाना चाहिए। और एथेंस में क्या था कि महिलाएं और अपराधी और नौकरों, इन तीनों को वोट देने का अधिकार नहीं था। आप यहाँ पर देख सकते हैं महिलाओं को अपराधियों और नौकरों के साथ इनकी तुलना की जाती थी। और यही लोग हैं जो लोग आधुनिक विश्व की बात करते हैं और लोकतंत्र की बात करते हैं। आगे हम देखते हैं जॉन लॉक का सेकंड ट्रीटीज ऑन गवर्नमेंट 1681 उच्च कोटि के स्वतंत्र विचारों का एक महत्वपूर्ण स्रोत ग्रंथ है। इस पुस्तक में लोक एक लॉक सॉरी लॉक एक सृष्टि के नियम द्वारा नियंत्रित प्रकृति की प्राकल्पिक अवस्था को वृत्तांत प्रस्तुत करते हैं, जो आज्ञा देता है कि किसी भी व्यक्ति को जीवन, स्वास्थ्य, स्वतंत्रता अथवा स्वामित्व में किसी अन्य को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। यहाँ पे इन्होंने क्या बोला है अपने सेकंड ट्रीटीज ऑन गवर्नमेंट में कि जो हमारी जो हमारे विचार होने चाहिए या हमारी स्वतंत्रता होनी चाहिए वो किस प्रकार होनी चाहिए कि वो दूसरों को कभी नुकसान ना पहुंचाए, ठीक है, उससे दूसरा व्यक्ति कभी भी प्रभावित, कोई भी नेगेटिव तरीके से प्रभावित ना हो सके। ये अपनी इस किताब में यही बताते हैं। और ये आगे कहते हैं कि मनुष्य की वह नैसर्गिक समानता उन्हें स्वतंत्रता का समान नैतिक सद्गुणों अथवा उत्कृष्टता के लिहाज से किसी धर्मस्थ समानता से नहीं, वरन इन तथ्यों से जन्मी है कि वह सब समान रूप से ईश्वर की संतान है। अगर आपने ग्रेजुएशन में पढ़ा होगा इस किताब के बारे में तो आपको याद होगा कि जब जॉन लॉक ने इस किताब का डिस्कशन किया था उस समय के इंग्लैंड में, तो इनका कितना विरोध किया गया था। उन्होंने जब उन्होंने बोला कि जो चर्च की सत्ता है हम उसे समाप्त करते हैं या हम उसे मानते नहीं हैं, क्योंकि ये लोगों को, ये मनुष्यों के बीच में भेद करती है और कोई भी व्यक्ति ये कैसे डिसाइड कर सकता है कि किसी व्यक्ति का धार्मिक विश्वास किस तरफ होना चाहिए या धार्मिक उसका इंटरेस्ट किस तरफ होना चाहिए। तो उन्होंने जब इस किताब के किताब को लिखा तो उनका बहुत बोल सकते हैं विरोध हुआ। तो यहाँ पे वही बता रहे हैं कि कि आप नैसर्गिक समानता की बात कीजिए, यानी कि सभी व्यक्ति समान है, सब समान रूप से। जैसे इन्होंने अपने क्या बोला है कि आ, कोई भी व्यक्ति अपने विचारों से, अपने कार्यों से, किसी भी तरीके से दूसरे व्यक्ति की स्वतंत्रता या जीवन को खतरे में नहीं डालेगा। अगर वो ऐसा कोई काम करता है तो वह स्वतंत्रता एक हम बोल सकते हैं अपनी सीमा से परे जा रही है, अपनी सीमा से बाहर जा रही है। तो यहाँ पे वही बोलते हैं वो आगे इस चीज़ को बढ़ा के कि हम ये स्वतंत्रता सिर्फ नैसर्गिक ही नहीं बल्कि धार्मिक स्वतंत्रता की बात भी कर रहे हैं कि कोई भी व्यक्ति का धार्मिक इंटरेस्ट कोई दूसरा क्यों चुन चुनेगा या वो चर्च वो चर्च के पास ही वो सत्ता क्यों रहेगी। क्योंकि उस समय पे कहा जाता था कि अगर आप धर्म, अगर आपने चर्च की बात नहीं सुनी तो आपको इस प्रकार की सजाएं दी जाएंगी, आपको देश से बाहर कर दिया जाएगा। मतलब सत, मतलब समाज में चर्च का रोल बहुत बड़ा और बहुत ज़्यादा ही कंट्रोलिव था, सॉरी बहुत ज़्यादा ही हम बोल सकते हैं कंट्रोल करने वाला था। तो यहाँ पे वो कथन देते हैं कि वे सब समान रूप से ईश्वर की ही संतान है, यानी कि वो कहते हैं कि सभी व्यक्ति ईश्वर की संतान है। जब ईश्वर ने कोई डिवीज़न नहीं किया तो कोई भी अन्य व्यक्ति ऐसा नहीं कर सकता है। अब नेक्स्ट पॉइंट हम देखेंगे, यद्यपि प्रकृति की यह व्यवस्था कि उस प्रकृति के नियम से नियंत्रित होती है जो उन अधिकारों का समर्थन करता है, इस नियम को प्रदान करने व लागू करने के लिए कोई अभिकरण नहीं है। इन्होंने वही बोला है कि यहाँ पर जैसे आप देखिए कि नेचुरल राइट्स की बात करते हैं, नेचुरल कंट्रोल की बात करते हैं कि अगर प्रकृति ने कोई नियम बनाए हैं तो उनको आप दबा नहीं सकते हैं या फिर उन नियम को लागू करने या फिर आप उन नियम को एक्चुअल बनाने के लिए कोई ऐसा कुछ चीज़ें निकाल नहीं सकते हैं। यहाँ पर वो बोलते हैं कि जो भी प्रकृति ने नियम बनाए हैं वो वो नियम किस प्रकार के हैं कि और वो नियम कैसे लागू होंगे, इसके लिए हमारे पास कोई मैकेनिज्म नहीं है। तो वो इस चीज़ के लिए बोलते हैं कि ये ज़रूरी नहीं है जो प्रकृति ने नियम बनाए सभी व्यक्तियों के लिए समान हो, यूनिवर्सल फ्रंट, वो यूनिवर्सल नियम नहीं हो सकता है क्योंकि हर व्यक्ति की ज़रूरतें, हर व्यक्ति का इंटरेस्ट अलग होता है और प्रकृति के नियम भी उन्हीं के अकॉर्डिंग बनाए जाते हैं। और प्रकृति अगर कोई नियम बनाती है तो उसको लागू करना और ना करना हम किसी पे बाध्य नहीं कर सकते हैं। यहाँ पे उन्हीं कुछ चीज़ों को बताया है। और वो कहते हैं, वो ये भी कहते हैं कि प्रकृति जिस अवस्था में उन नियमों को बनाती है वो समय के अनुसार बदल लिए जा सकते हैं। यहाँ पे एक्चुअली जब आप सेकंड ट्रीटीज ऑन गवर्नमेंट की बात करेंगे तो यहाँ पे आप समझेंगे कि किस प्रकार उन्होंने नेचुरल राइट्स के थ्रू पूरे गवर्नमेंट गवर्नमेंट को एक अलग तरीके से चलाने की बात की। वह लोकतंत्र की बात तो करते हैं, उसका सपोर्ट भी करते हैं हमेशा से, लेकिन वो ये भी कहते हैं कि अगर हम लोकतंत्र को अपना रहे हैं तो हमारा जो गवर्नमेंट होना चाहिए या हमारी गवर्नेंस होनी चाहिए किस प्रकार की होनी चाहिए, एक नेचुरल राइट के प्रोसेस से होकर ही हम पर रूल करनी चाहिए। वो साथ में ये भी कहते हैं कि गवर्नमेंट इस तरीके की ना हो कि वो हम पे ज़बरदस्ती का रूल करे जो हम पीछे के टाइम पीरियड में देखते आए हैं, स्पेशली क्योंकि वहाँ पर उस टाइम भी मोनार्क का हम बोल सकते हैं था, मोनार्क चाहे मानने के लिए हो लेकिन था। और जब इन्होंने सत्ता सॉरी इन्होंने जब चर्च की सत्ता को चुनौती दी तब इनके लिए बहुत मुश्किल हो गया था अपने विचारों को प्रस्तुत करना, क्योंकि स्वतंत्रता की बात करते हैं, स्वतंत्रता में सबसे पहले धार्मिक स्वतंत्रता को ही आगे लाते हैं, क्योंकि कहते हैं अगर हम धार्मिक अपने धर्म को चुनने की स्वतंत्रता नहीं रखते तो हम अपने जीवन को चुनने की स्वतंत्रता कैसे प्राप्त कर सकते हैं। इन्हीं चीज़ों से हमें पता लगता है कि जो जॉन लॉक हैं उनका स्वतंत्रता या फिर लोकतंत्र के प्रति कितना ज़्यादा एक उदार विचार था। अब हम जॉन लॉक को ज़्यादा डिटेल में तो स्वतंत्रता के और उदारवाद के उसमें जानेंगे, लेकिन हमारा जो लेक्चर है वो आज यहीं पे ख़त्म होता है और हम मिलेंगे अब हमारे नेक्स्ट वीडियो में। और मेरी आपसे उम्मीद है कि आप मेरी वीडियो सुनने के बाद तो शायद पढ़ने की कोशिश कर रहे होंगे, क्योंकि आप उसे जब खुद पढ़ेंगे तो आपको और अच्छे समझ में आएगा। अगर और जैसे कि मैंने आपको बताया था पिछले वीडियो में कि फ्रांस का जो रिवॉल्यूशन है यानी फ्रेंच रिवॉल्यूशन है जो आपको समझ में समझने में ईजी करेगा स्पेशली Democracy को पढ़ने में, तो आप मैंने एक वीडियो बना रखी है क्लास नाइन में जाकर, क्लास नाइन की प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी, उसमें आपको वीडियो मिल जाएगी, आप उसको एक बार ज़रूर सुनिएगा, आपको समझ में आएगा पूरा फ्रेंच रिवॉल्यूशन। और आपको फिर बाद में धीरे धीरे Democracy, क्योंकि हम बार बार इन्हीं चीज़ों की बात करेंगे आगे, और जब तक आपको पता नहीं होगा तो शायद चीज़ें समझने में ईजी ना हो पाए, तो आप उसे सुनिएगा एक बार ताकि चीज़ें अब आपके लिए ईजी हो जाएँ आगे। तो हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, और वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए, और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, और रिंग बेल को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। और जो भी आपका कमेंट रहेगा आप हमें या तो Telegram पे भी मैसेज कर सकते हैं या नीचे कमेंट बॉक्स में भी कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.